सबी दोस्तों को सलाम नमस्कार एक बाइफ्री से स्वागत है आपका इस्टेडी एलेवन में मैं हाजिर हूँ नदीम आपके साथ MCQs on Current Affairs on 14 September 2021 को लिकर जी हाँ और इस चैनल का जो स्लोगन है वो है स्टेडी एलेवन नेवर गिवाँ को यह तो आई एक Continuum प्रब्चार करते हैं कोशिश ऐसी करो कि हारते हारते कब जीत जाओ दाभी नेवर जिया है यहां दोस्तों कोशिश आइसी ही होनी चाहिए यह नहीं कि हम हार रहे हैं तो क्यों हार रहे हैं हमें हारना नहीं चाहिए था इस तरह से आप आगे नहीं बहुत होगे बिल्के कोशिशें लगातार जारी रहनी चाहिए यहां कोशिशें ही काम्याब होगती है तो ऐब चानिवार के साथ गट्साथ में फेस्त्रा सेर खर्ता हूं आन्सक्सट प्सक्राइब कर्णों नो यानि फेस्ट तर चाहर पच्छास गिगावाट के रिन्यल्ट के लिए कांसे कंट्री कोलिए कर वे ही है इंडिया के साथ, that is US, UK, France, इसराइब, यहाँ पर जो आंसर होगा वो होगा आपका US. क्या हाँ, एक्लामट अच्छन और फानास मोबिलाइशन डालोग, आपके साथ वे साथ आए, यह हुआ यह है कि करेंट्ली जॉन केरी जो है, US के स्पेशल इनवाय है, वो और हमारे इंडिया के मानली इंवार्मेंट मिस्टर गुखिंदर यादब यह दोनों ने यह एग्रिमेंट साइन किया है, जिसमें, जिसका नाम है, The Climate Action and Finance Mobilization Dialogue, जी हाँ, इसके तरह अभी जो हमारा क्रेक्ट इंडिया का जो जो पावर प्रोजेक्ट का capacity का लक्ष है, वो 2021-2022 तक 406 GW है, जो कि 2030 तक 870 GW हो जाएगा, नेच्ट आते हैं, और देखते हैं कि अधर्स के लिए भारत का जो रिटेल इंफ्लेशन यानि फुद्रा बुद्रास्विती क्या रही है, 6.3, 5.3, 5.6, 4%, अंसर होगा, 5.3, जी हाँ, 5.3 is the answer, और यहाँ पर यह है कि जुलाई के मुकाबले में, फुट प्राइस का जो यह है, वो खट गया है, जुलाई में था 4%, और अगस्त में हो गया, 3.11%, नेच्ट आते हैं, किस राज के सरकार ने नीट के खिलाफ बिल पास किया है, that is called Tamil Nadu, जी हाँ, किस स्टेट गॉर्ब्मेंट ने नीट के खिलाफ बिल पास किया, बड़ा स्टा तिलंगना, Tamil Nadu, आंसर जैसा कि हमने बताया आपको, Tamil Nadu is the answer, और यहाँ पर आईए, हम देखते हैं क्या हुआ, कि स्टेट गॉर्ब्मेंट ने एक कमीटी बनाए थी, जिसका नाम था, A.K. था कि नीट ने अंडर्माइन कर दिया है, क्लियर लिए, अंडर्माइन किया है, कि MBBS और हायर स्टेडीज के लिए, किसको फेवर करते होवे, एफ्लाइट सिंगमेंट ऑफ दे ससाइटी, यानि के, जो संब्रित वर्द के पक्ष में, क्या है, और जो ड्रीम है, अंडर प् इस इस कमीटी का दावा है, तो इस कमीटी के दावे के एतरबार से वहाँ पर इस्टेड गवर्बमेंट ने ये बिल पास किया, जिहां, नेश्ट आते हैं, कि विच आओफ दो फोलोंग इस्टेड अस्टेड इसम्बली पास्ट अ बिल तु मेंग दे इंवर्चमेंट रिजियस इस्टेटूशन अ कोगनीजेबल और नॉन वेलेबल ओफेंस, जी हां, किस इस्टेड गवर्बमेट ने मंदिर अत्वाध हर्मिक संस्थानु से संभानी संपतिव के अतिकर्मन पर कोगनीजेबल और नॉन वेलेबल ओफेंस का आप भी है, करनाटक, बाराष्ट प्रणाना, तामिलनाटोर और यह है तामिलनाटोर जी हम, तो खुश्यार हो जाया है, ऐसे लोग, नेस्ट, किसरा सरकार ने यालने के 2,000 क्रोर रुपे का MOU, DP World के साथ साथ साइन किया है, DP World के, which state government has signed an MOU with DP World for proposed investment of Rs.2,000 क्रोर, करनाटक, मानाष्टरा, तामिलना, तामिलन जी हा, तो नेक्स्ट आते हैं, वो हुआ क्या है, यह कंपनी का प्लान है, क्या क्या इस्टाब्लेस्मिन करने का है, कंटेनर टर्डिनल, माइनर पोर्ट, और कोर्ड इस्टोरी फैसिलिटी, और फी ट्रेड जोन, और डाटा सेंटर, अमंग अधर्स, कहां कहां पर, नेक्स्ट आते हैं, क्या हाल ही में एक अन्गो भी देखती है, आने के वेटनर पस्नालिटी ऐस्कर फर्नालिटी अस्कर फर्नालिटी इस्टाइड, विच फिल्ड वस ही अस्टाइड, चिनिमा, पैंटिंग, मुजिसियन, पोर्टिक्स, वो मंत्री भी रह थे, पोर्डिस रिजिम में, और स्कर फिल्ड राइड साथ, विका इडित फूगे, जहां भुपेंद्र पतेल साथ, विकेम दो नुव चीफ निस्टाइड, विच फिल्ड फॉल्ड इस्टाइड, प्रनाटक, मरास्टा, तेलंगलना, गुजरात, आप जांते ही ही हो, गुजरात, तो वा The following institution has claimed that the climate change could push more than 200 million people to leave their homes in the next three decades and create migration hotspots. WHO, World Bank, IMF, UNESCO, आणि किस सस्थान ने ये दावा किया है कि 200 million से जादे लोग अपने घर को छोडने और प्रवासन hotspot इसम प्राने को मजबूर हो जाएंगे. जी हाँ, तो आई कौन कौन देखते हैं? WHO, World Bank, IMF, UNESCO. The answer is World Bank. The answer is World Bank ने अपना ये अनुमान लगाया है कि तीन दर्शक के बाद ऐसा होगा कि 200 million लोगों को अपना घर बाद चुनने को मजबूर होना पड़ेगा climate change के करम. नेक्स आते हैं और वजटते हैं कि रिसेंटी, which of the following country has successfully tested newly developed long range cruise missile? जीहां, North Korea, South Korea, Israel, US. The answer is North Korea. North Korea ने अभी हाल ही में successfully tested किया है, नेक्स आते हैं नेक्स आमनों देखते हैं, चार पहिया, चला कीम्हा जेखते हैं ड्रा तुनी हैं कि यरत पहियद बार्चे के परादेशट के रिसेंड़ के जनीी, जेक्स, यक्स, यत coach ये कि अभी हैं? यहां पर जो अंसर होगा एक नमबर होगा अनि इस्टेट ओन इस्टाइग एरो इस्पेस इस प्रीज लेक्स एन के सब्सक्राइब तो यहां पर देखते हैं यहीं है रोबोट जीहां यहां यहीं के ड्रॉन से टाइप का है आप देखिए आपर के फाइटिंग मेशन है अन् गार्ई लिए burgन उस्पु दिया था same ऐबात यहां ने जीहां टोगोंस आप आप बात यिश्ट पर है कुस्ट कया प्रॉन हुआप पर टूस्ट application यहां हुआ यहां आप देखिए कृतिमे दिऴत्यटरं लिएजीपस इसंटे मेट shrष इन सेस्ट आफ तन के सामने है On this day, in 1947, Hindi in Dev Nagari script was adopted as one of the two official languages of the Republic of India by Constituent Assembly of India. Under Article 343 of Indian Constitution, Hindi written in Dev Nagari script was adopted as one of the official languages. options, only A and B, only B and C, only C and A, all are correct. तो यहां पर जो आंसर होगा सर, only C and A, only C and A is the answer, only C and A is the answer. इसलिए के यहां पर जो आपके सामने है यह 1947 नहीं हो करके 1949 होगा सर, नहीं होगा हुगा जी हा, 1949 होगा, जी हा, 1949. तो यह आज का बस इतना ही, और फिल्जॉप लोग आगे के लिए आप इनतसार करें, जी हा, ङरस हो वाड़ा वल तो दे तकार आइज आए तो आप को पसंद आए तो तो इसे लाइक, शेर और गमेंट जलू करेंगे, जुरू है झाल